आए जानते हैं और एक नया प्रेम कहानी, माया और अर्जुन की। माया और अर्जुन की मुलाकात कॉलेज के पहले साल में हुई थी। दोनों अलग अलग विषयों के छात्र थे। माया को साहित्य में रुचि थी, जबकि अर्जुन को कंप्यूटर और तकनीक में। उनके शौक भले ही अलग थे, लेकिन उनकी दोस्ती जल्दी ही गहरी हो गई। देर रात की लंबी बातचीत, एक दूसरे के प्रति सम्मान और मजाकिया स्वभाव ने उन्हें करीब ला दिया। कुछ महीनों बाद उनकी दोस्ती और मजबूत हो गई और वे एक दूसरे के साथ ज्यादा से ज्यादा समय बिताने लगे। उनका रिश्ता स्वाभाविक और सरल लग रहा था। माया अर्जुन के विश्लेषणात्मक दिमाग की प्रशंसा करती थी, जबकि अर्जुन को माया की रचनात्मकता और स सहानुभूति बहुत पसंद थी। बिना जाने समझे ही वे एक दूसरे का सहारा बन गए थे। एक शाम छत पर बैठकर सूर्यास्त देखते हुए अर्जुन ने झिझकते हुए माया से अपने प्यार का इजहार किया। उसे डर था कि माया कैसे प्रतिक्रिया देगी, लेकिन माया मुस्कुराई और बोली, मैं भी यही महसूस कर रही थी, लेकिन मैं चीजों को जल्दीबाजी में नहीं करना चाहती थी। मैं चाहती थी कि हम स्वाभाविक रूप से आगे बढ़ें। उन्होंने डेटिंग शुरू की, लेकिन उनका रिश्ता पूरी तरह से परफेक्ट नहीं था। कई बार गलतफहमियां होती थीं, खासकर तब जब माया को लगता था कि अर्जुन का तार्किक दृष्टिकोण उसकी भावनाओं का हमेशा ध्यान नहीं रखता। वहीं अर्जुन को कभी कभी माया की भावनात्मक गहराई को समझने में कठिनाई होती थी। बावजूद इसके, वे हमेशा बातचीत के जरिए अपनी समस्याओं का हल ढूंढते थे और एक दूसरे के करीब आते जाते थे। समय के साथ उन्होंने व्यक्तिगत और साथ साथ एक जोड़े के रूप में भी विकास किया। उन्होंने अपने मतभेदों को संतुलित करना सीख लिया था। माया ने अर्जुन को अपनी भ भावनाओं को अधिक खुलकर व्यक्त करना सिखाया और अर्जुन ने माया को व्यवहारिक निर्णय लेने में आत्मविश्वास से मदद की। वे एक दूसरे की ताकत बन गए। कुछ सालों बाद अपनी पढ़ाई पूरी करके और अपने अपने करियर की शुरुआत के बाद उन्होंने शादी करने का फैसला किया। उनकी यात्रा आसान नहीं थी, लेकिन उन्होंने एक मजबूत आधार बनाया था जो विश्वास, धैर्य और आपसी सम्मान पर आधारित था। उनकी कहानी इस बात का प्रमाण थी कि जब प्यार को देखभाल के साथ पोषित किया जाता है तो ये कुछ खूबसूरत और स्थायी बन सकता है। ये कहानी रिश्तों में संवाद, धैर्य और विकास के महत्व को दर्शाती है। हर रिश्ता उतार चढ़ाव से गुजरता है, लेकिन सही।